Hello friends, myself DrSunilTanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन प्रॉब्लम जो युवा पीढ़ी में अधिकतर जो है जिस प्रॉब्लम से फेस करना होता है। व्हाट इज़ DNS? क्या है DNS, क्या इसका कारण है, क्या इसका ट्रीटमेंट है, कैसे इसको ट्रीट किया जा सकता है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना और दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले आपको अनेक उपयोगी वीडियोस की जानकारी एंड नोटिफिकेशंस मिलता रहे। सो, दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे व्हाट इज DNS, क्या है DNS। दोस्तों, DNS that means deviated nasal septum. इसको बहुत सारे जो है अदर नाम से भी लोग आते हैं, जैसे हमारे पास ओपीडी में पेशेंट्स आते हैं, नाक का पर्दा सरका हुआ है, नाक के पर्दे की प्रॉब्लम है, नाक की हड्डी टेढ़ी है, ऐसा बहुत सारे अलग नाम से भी जाना जाते हैं। सो, दोस्तों, DNS जानने से पहले पहले अपने को जानना है कि what is the normal septum, क्या है ये सेप्टम। दोस्तों, अपना जो नोज गॉड ने जो बनाया है, नोज अपना है एक ब्रीदिंग का रिसेप्शन ऑर्गन है, जहाँ जो नोज को जो है अपनी बॉडी को ब्रीदिंग प्रोवाइड करवाता है। This is the primary function of the nose, ठीक है ना। And the secondary function just to provide beauty to our face. So basically nose के अंदर जो नोज की जो स्ट्रक्चर अगर अपन देखते हैं तो ये बाहर का ऊपर का वन थर्ड हिस्सा प्योरली बोन होता है, नीचे का जो कार्टिलेज, और नोज में एक बीच में एक पतली एक सेप्टम, एक हड्डी होती है जो नोज को दो इक्वल सिमेट्रिकल पार्ट में डिवाइड करती है। और गॉड ने क्या है, एक जो अपना स्ली अपना जो ये जो ब्रीदिंग का साइकिल है वो फिक्स किया हुआ है। कुछ टाइम इधर वाले नोज से ब्रीदिंग होती है, फिर वो रेस्ट करता है, फिर वो इधर वाले, ये एक नेजल साइकिल चलती है नेजल वॉल्व के थ्रू, बट वो अपने को अप्रिशिएट नहीं होता, ये एक नॉर्मल सिस्टम होता है। सो व्हाट इज DNS कि ये जो नाक के बीच में जो ये सेप्टम है वो रेदर देन मिड लाइन में बीच में नहीं होके और एक तरफ डेविएटेड होता है, यानी आइदर लेफ्ट साइड की नोज की कैविटी में हो या राइट साइड की नोज की कैविटी में हो। सो, उसको क्या है, मिड लाइन में नहीं होके एक तरफ डेविएटेड होता है, तो उसको DNS यानी deviated nasal septum बोलते हैं। So this is the DNS. Now what is causes of the DNS, क्या कारण है DNS के? दोस्तों, आ, कुछ परसेंटेज केसेस के अंदर जो DNS वो कंजेनाइटल होता है, जन्मजात, मतलब पेशेंट का at the time of the birth trauma भी हो सकता है, चाहे वो नॉर्मल डिलीवरी से हो, चाहे वो सिजेरियन से हो। एंड बहुत बार क्या है कि जन्म के बाद भी जो है ट्रॉमा इसका एक इम्पोर्टेंट कारण है। क्रिकेट प्लेइंग है, कोई सा भी प्लेइंग जो है, फुटबॉल प्लेइंग है, बहुत बार क्या है एक्सीडेंट है, बहुत बार जो है फाइटिंग है, ये सारे जो कारण हैं that is are the important reason of the DNS. So ये एक इम्पोर्टेंट कारण है जिनके कारण ये Deviated nasal septum होता है। Third important thing, what is the symptoms of the DNS, कैसे आपको पता लगे? दोस्तों, जो DNS है वो आपको दो तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट करता है। फर्स्ट फंक्शनली, दैट मीन्स कि जो आपका डेविएटेड नोज है, सेप्टम है, उसके कारण आपको नेजल ब्लॉकेज की प्रॉब्लम रहती है। पेशेंट्स को क्या है, नाक से क्या है, ब्रीदिंग नहीं आती। So first symptoms that is the nasal blockage. Patient की कंप्लेंट होती है, उसको ब्रीदिंग नहीं आती। सेकंड कॉस्मेटिक रिलेटेड प्रॉब्लम, बहुत बार जब एक्सट्रीम जो है DNS होता है तो जो नोज का जो शेप है, नोज का जो लुक है, वो क्या है, डेविएशन बाहर से भी अपीयर होता है। आइदर वो सी शेप डेविएशन हो चाहे एस शेप डेविएशन हो, और नाक के अंदर एक विकृति जो है वो उस DNS के प्रेशर के कारण बाह्य रूप से भी आपका जो नाक है वो विकृत हो जाता है और वो एक कॉस्मेटिक डिसफिगरमेंट प्रोड्यूस करता है, जिससे पेशेंट्स को क्या है कि एक सोसाइटी में और उसको खुद को भी अपने चेहरे को बार-बार देखने पे एक हीन भावना लगती है। So these are the important common symptoms like functional and the cosmetics. So दोस्तों, next important, what is the management, क्या है DNS का मैनेजमेंट? सो दोस्तों, after the first we make a diagnosis, उसका एक डायग्नोसिस बनाया जाता है नेजल एंडोस्कोपी से और सीटी स्कैन के माध्यम से। उसके बाद में अगर आपका DNS है तो उसको जो है वो एंडोस्कोपिक एक सेप्टोप्लास्टी सर्जरी होती है। अगर जो आपका Deviated nasal septum है, जो नोज को आपको ब्लॉक कर रहा है, ओनली फंक्शनल प्रॉब्लम है, तो उसमें सेप्टोप्लास्टी के माध्यम से उस नोज को मिड लाइन में सेट कर दिया जाता है। अ, दोस्तों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन होता है कि ये जो है इसको कैसे आप करोगे, ये तो बाहर से चीरा लग जाएगा, इसमें जो है दूरबीन से कैसे होगा। सो दोस्तों, ये अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि बाहर से उसमें चीरा लगता है। जब सेप्टोप्लास्टी, जब एंडोस्कोपी करते हैं तो नोज़ के अंदर की तरफ इंसिजन लगता है, बाहर कहीं कोई चीरा नहीं लगता, कोई विजिबल नहीं होता, बाहर कोई स्कार नहीं आता। और उसमें क्या किया जाता है कि जो एक्सिस जो नोज, अंदर की जो कार्टिलेज है जो उसके ऊपर डेविएटेड कर रही है, जो नोज को ब्लॉक कर रही है, उसको निकाल दिया जाता है, बाकी को मिड लाइन में सेट कर दिया जाता है, जिससे पेशेंट्स का नेजल ब्लॉकेज ठीक हो जाता है। इन सेकेंड कैटेगरी, दूसरी और बहुत बार अगर DNS के कारण नाक का बाह्य भी विकृति है, बाहर की तरफ से भी नोज टेढ़ा है, उसमें सेप्टोराइनोप्लास्टी प्रोसीजर की जाती है। उस सेप्टोप्लास्टी के साथ में जो नाक को रीसेप एंड रीसाइज भी राइनोप्लास्टी के माध्यम से किया जाता है, एंड वो जो नाक, नाक की जो बाह्य विकृति है वो भी ठीक हो जाती है। सो, दोनों जो है वो सेप्टोराइनोप्लास्टी के माध्यम से उसको ठीक किया जाता है और पेशेंट्स को दोनों प्रॉब्लम में क्योर होता है।
दोस्तों, जब राइनोप्लास्टी की जाती है, जब भी बाहर से कहीं कोई स्कार या ऐसा नहीं होता, हम लोग यहाँ पे एक बहुत छोटा इंसिजन लगता है जिससे नोज़ को कंप्लीट डिग्लोविंग करके जो भी उसकी बाह्य विकृति है उसको ठीक करके वापस जो है उसको सूचर किया जाता है, जिसमें सेवन जीरो एट जीरो सूचर्स लगाए जाते हैं, जो हार्डली टेन डेज बाद कोई ये रिकग्नाइज नहीं कर सकता कि कहाँ से इसमें कोई इंसिजन लगा था या चीरा लगा था। सो ये भी अपने को दिमाग से निकाल देनी चाहिए। बहुत बार क्या है, DNS के कारण जो है आर्मी में, एयरफोर्स में, एनडीए में जो है वो उसको जो है अनफिट कर दिया जाता है, तो उसको इस सेप्टोप्लास्टी और सेप्टोराइनोप्लास्टी के माध्यम से ठीक करके जो है वो, वो उसको वहाँ पे फिटनेस भी बेसिकली पेशेंट्स को मिल जाती है। सो, दोस्तों, I hope this all information is useful for you. So please share this information to your family, colleague, with your friends, just to create awareness for the DNS problems and, uh, solution of the DNS. Thank you.